हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Math Indians में। आज के इस वीडियो में आपको हम पढ़ाने वाले हैं चक्रवृद्धि ब्याज compound interest के बारे में। इसके जो पहले हमने वीडियो पोस्ट किया था वहां पर हमने आपको साधारण ब्याज के बारे में पढ़ाया था। साधारण ब्याज अर्थात simple interest. तो भाई दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है पहले तो आप ये देख लो। अब जो साधारण ब्याज होता है उसमें केवल आपको मूलधन पर ब्याज मिलता है, ठीक है। लेकिन जो हमारा चक्रवृद्धि ब्याज होता है यहां पर आपको ब्याज पर भी ब्याज मिलता है। अभी किस प्रकार से देख लो भाई, मान लो कि आपके पास एक हजार रुपए हैं जो कि भाई बैंक में आपने जमा कर दिए हैं और दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है, बैंक ने आपको ऐसा बताया है, ठीक। तो अभी है क्या कि पहले साल भाई दस प्रतिशत ब्याज मिलेगा आपको, तो आपको भाई सौ रुपए ब्याज मिल जाएंगे, ठीक है। तो अभी आपके अकाउंट में कितने रुपए हो गए, ग्यारह सौ रुपए हो गए। तो पहले साल का जो ब्याज होता है वो चाहे साधारण ब्याज हो और चाहे भाई चक्रवृद्धि ब्याज हो, दोनों सेम होते हैं, इस बात का ध्यान रखना है। तो पहले साल का ब्याज सेम रहेगा, सौ रुपया मिला। अब चाहे इसे आप चक्रवृद्धि से ज्ञात करो और चाहे ज्ञात करो साधारण से, पहले साल का ब्याज सेम रहता है। अब अगले साल क्या होगा कि भाई एक साल का सौ रुपया मिला है तो simple interest जो है वो अगले साल का भी सौ रुपया ही होगा और हर साल का सौ रुपए ही चलता रहेगा। चाहे भाई आप पैसे को बैंक में दस साल, बीस साल, पचास साल रखो, हर साल आपको बैंक सौ रुपए ही ब्याज देगी, साधारण ब्याज अगर है तब। लेकिन compound interest में क्या है, पहले साल सौ रुपया मिला, अब भाई क्या हुआ, अब एक हजार पे सौ रुपए आपको अगले साल भी ब्याज मिलेगा, लेकिन जो ब्याज पिछले साल मिला था सौ रुपए, इस पर भी आपको दस प्रतिशत ब्याज मिलेगा, अर्थात सौ का दस प्रतिशत दस रुपए। तो अगले साल आपको एक सौ दस रुपए ब्याज के रूप में मिलने वाले हैं। तो मैं देखा भाई compound interest में क्या होता है, मूलधन पर तो इंटरेस्ट मिल ही रहा है, इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट मिलता है, तो बनता है compound interest, ठीक है। तो एसआई जो है वो हर साल सौ ही रुपए चलता रहेगा, लेकिन compound interest पहले साल सौ रुपया सेम, लेकिन भाई दूसरे साल एक सौ दस रुपया बन गया। अगले साल निकालोगे तो थोड़ा सा और बढ़ जाएगा और भाई ये साल दर साल बढ़ता ही रहेगा, ठीक है। इसे कहते हैं पावर ऑफ कंपाउंडिंग। हर साल जो हमारा compound interest है वो बढ़ता ही रहता है, जबकि जो साधारण ब्याज है वो भाई हर साल सेम रहेगा। अगर सौ रुपया आ गया तो लगातार सौ ही रुपए चलता रहेगा, ठीक है। तो समझ में आ गया कि compound interest क्या होता है, जब आपको इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट मिले।
तो ये तो हो गई भाई बेसिक की बात, एकदम परिभाषा हो गई। अब आते हैं भाई कि इसके अगर सवाल हैं तो हम सवाल का कैसे लगाएंगे, ठीक है। तो भाई जब साधारण ब्याज के आप सवाल लगाते थे तो सूत्र क्या होता था ब्याज का, P into R into T upon hundred. आपको भाई जितने सालों का ब्याज निकालना होता था आप भाई डायरेक्ट इस सूत्र में मान रखो और उत्तर आपको मिल जाएगा। इसी प्रकार चक्रवृद्धि ब्याज के लिए भी एक सूत्र बनाया गया है, A बराबर P one plus R upon hundred power N. और जहां ए क्या है, ए है अमाउंट, अमाउंट मतलब मिश्र धन। तो यहां आप डायरेक्ट ब्याज तो नहीं निकाल सकते, मिश्र धन निकालोगे, बाद में क्या करोगे, मूलधन घटा दो तो आपको भाई ब्याज का पता चल जाएगा। तो जो ये वाला सूत्र है भाई इस वाले सूत्र से काफी कठिन है। तो अगर आपको दो साल का निकालना है तब तो थोड़ा आसान लगता है, लेकिन भाई अगर संख्याएं कठिन हुई तब भी इस सूत्र से ना मान निकालना काफी कठिन होता है। तो पहले तो आपको हम बताएंगे इस सूत्र से एक सवाल, और उसके बाद में आपको हम बताएंगे एक ऐसी ट्रिक जिससे ना आपको इस सूत्र का प्रयोग करने की कोई जरूरत नहीं रहेगी, आप मान को ऐसे ही निकाल पाओगे। अब भाई देख लो एक सवाल को, मान लो कहीं पर लिखा है कि तीन हजार रुपए का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है, ठीक है, वार्षिक दर है, और भाई कह दे कि दो वर्ष का ना आप compound interest हमें निकाल के बताओ। तो अगर हम भाई डायरेक्ट सूत्र का प्रयोग करेंगे तो सवाल को हम कैसे लगाते हैं, सिंपली एकदम देखिएगा। सूत्र होता है ए बराबर P one plus R upon hundred और पावर एन। पी है प्रिंसिपल, आर है रेट ऑफ इंटरेस्ट और एन क्या है, वर्ष, भाई जो भी समय है उसकी संख्या है, ठीक है। तो भाई मान निकाल के देख लो, पी का मान है तीन हजार, वन प्लस और यहां हो जाएगा दस बटा सौ, पावर लग जाएगी दो, यहां पे ऐसे काट लो तो यहां आ जाएगा एक बटा दस। अब एक बटा दस है तो यहां क्या हो जाएगा, दस एक कम दस एक ग्यारह, ग्यारह बटे दस हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आ जाएगा ग्यारह बटे दस, दो पावर है तो उसे आप दो बार लिख लो, zero zero cancel, zero zero cancel, यहां बचेंगे तीस और यहां ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, भाई गुणा कर दोगे तो इस प्रकार से आ जाएगा तीन हजार छह सौ तीस। ये हो जाएगा हमारा मिश्र धन, ठीक है। और हमारा मूलधन क्या है, मूलधन है तीन हजार रुपए। अगर हम दोनों को घटा लेंगे तो हमें सी आई का पता चल जाएगा, तीन हजार छह सौ तीस और माइनस तीन हजार, तो भाई हमारा सी आई क्या हो जाएगा, छह सौ तीस रुपए। तो भाई देखा आपने, अगर हम इस वाले सूत्र का प्रयोग करेंगे तो भाई सवाल काफी बड़ा हो जाता है। अभी तो यहाँ केवल दो ही साल थे, अगर यहाँ तीन साल होते भाई या चार साल होते तो गुणा काफी कठिन हो जाती है। तो अगर आप इस सूत्र का प्रयोग करने वाले हो तो भाई सवाल ना काफी कठिन लगने वाले हैं आपको। तो हम क्या करेंगे, इस सूत्र का प्रयोग नहीं करेंगे और भाई एक विशेष शॉर्ट ट्रिक का उपयोग करने वाले हैं जिससे ना आप compound interest के सवालों को बड़े ही आराम से लगा पाओगे। तो आप भाई ध्यान से देखिएगा।
अब जैसे मान लो आपके पास एक हजार रुपया है, दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है और भाई दो वर्ष का ना आपको निकालना है सी आई चक्रवृद्धि ब्याज। तो अभी आप कैसे लगाते हो सवाल को? सबसे पहले आप एक हजार का निकालोगे दस प्रतिशत तो आ जाएगा सौ रुपया, अर्थात जो पहले साल का सी आई होगा वो सौ रुपया होगा। अब भाई सौ रुपया यहां जुड़ जाएंगे तो अगले साल आपके अकाउंट में ग्यारह सौ रुपए हो जाएंगे और आप ग्यारह सौ का दस प्रतिशत निकालोगे तो अगले साल का ब्याज क्या हो जाएगा, एक सौ दस रुपया। तो हमसे दो साल का ब्याज पूछ रहा है तो भाई उत्तर में क्या आ जाएगा, दो सौ दस रुपया। अब यहां बहुत ध्यान दीजिएगा, कितना उत्तर आ गया, दो सौ दस रुपया, अर्थात दो वर्ष के लिए। अब जीरो को आप छोड़ दो, क्या है यहां, दो है एक है, जो हमारा अनुपात हो जाएगा वो दो अनुपात एक हो जाएगा। दो वर्ष के लिए अनुपात क्या हो जाएगा, दो अनुपात एक। अब यह अनुपात है क्या, इसे हम थोड़ा आगे चल के आपको बताएंगे। तो ये तो हो गया दो साल के लिए। अगर इसी सवाल में आपसे कह दे कि नहीं भाई हमें तो आप तीन साल का ब्याज बता दो कि तीन साल का ब्याज क्या होगा, तो अभी आपको आगे चलना पड़ेगा। भाई पहले एक हजार थे, अगले साल ग्यारह सौ हो गए, अब अगले साल का ब्याज है एक सौ दस रुपया, ये भी जोड़ दो तो ग्यारह सौ में एक सौ दस जोड़ोगे तो बारह सौ दस आ जाएगा। अब अगले साल आपको बारह सौ दस रुपए पर ब्याज मिलेगा, कितना, दस प्रतिशत ही मिलेगा, तो यहां ब्याज कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस। तो एक साल का ब्याज सौ, दूसरे साल का एक सौ दस, तीसरे साल का एक सौ इक्कीस। भाई जोड़ दो तीनों ब्याज को तो ब्याज आएगा तीन सौ इकतीस रुपया। सौ, एक सौ दस, एक सौ इक्कीस, जोड़ कितना आ गया, तीन सौ इकतीस। तीन साल का आया है ये, तो तीन वर्ष का अनुपात क्या हो जाएगा, तीन वर्ष का अनुपात हो जाएगा तीन अनुपात तीन अनुपात एक, तीन अनुपात तीन अनुपात एक। ऐसे ही आप चाहो तो चार साल और पांच साल सबके अनुपात निकाल सकते हो। लेकिन भाई अभी आप सोच रहे होगे कि भाई ये वाले अनुपात तो आपने निकाल लिए, अभी आप चार साल का निकालोगे, फिर पांच साल का निकालोगे, फिर हमें ना उन्हें याद करना पड़ेगा। तो भाई ऐसा नहीं है, आपको ये वाले अनुपात याद नहीं करने हैं, हम बस भाई देख के ही बता देंगे कि किस वर्ष का अनुपात कितना होगा। ठीक है, तो दो साल का तो आपको निकाल के बता दिया, तीन साल का आपको निकाल के बता दिया, ऐसे ही आप चार साल और पांच साल का भी निकाल सकते हो। ये हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि भाई आपको पता चल जाए कि हमने ये अनुपात बनाए कहां से हैं। तो अभी दो साल का क्लियर हो गया, तीन साल क्लियर हो गया। अब आपको हम बताएंगे कि भाई ये सवाल बिना लगाए ही ये अनुपातों को आप कैसे बना सकते हो।
तो अब भाई ध्यान दीजिएगा, जो दो साल का अनुपात है उसे आप दोबारा नोट कर लो, क्या है वो? दो अनुपात एक। तो भाई अनुपात का ना एक नियम है कि जितने सालों का अनुपात होगा वो हमेशा पहली संख्या होगी और अंतिम संख्या हमेशा एक होती है, चाहे कितने भी साल का निकालना हो। पहला उस साल की संख्या, भाई दो साल है तो दो, तीन साल है तो तीन, और आखिर में हमेशा एक होगा, ठीक है। तो दो साल का तो आप ऐसे ही याद कर लीजिए भाई कि दो अनुपात एक होता है। अब तीन वर्ष वाला मान लो कि आपको ये पता नहीं है, मान लो कि तीन अनुपात तीन अनुपात एक आपको पता नहीं है, हम बनाना चाहते हैं तो कैसे बनाएंगे। अब तीन साल का है तो तीन तो आप पहले ही लिख लो, अनुपात लगा दो। अब दो साल वाले में इन दोनों को जोड़ दो, दो एक तीन, और लास्ट में कुछ बचा नहीं है तो एक लिख दो। लास्ट में एक सब में होने वाला है, दो साल में भी, तीन साल में भी, चार साल में भी, आगे पांच साल में भी होगा। देखना कैसे। चार वर्ष का अगर आपको अनुपात बनाना है तो चार तो आप पहले लिख दिया करो, चार वर्ष का है तो चार तो पक्का पक्का होने वाला है। अब देखना इन दोनों को जोड़ दो, तीन तीन छह, अभी भी कुछ बचा हुआ है, तीन एक चार, कुछ नहीं बचा है, लास्ट में एक लिख दो। तो ये चार वर्ष का अनुपात हो गया, चार अनुपात छह अनुपात चार अनुपात एक। तो इस प्रकार से ना आप अनुपात को बना सकते हो ऐसे ही बिना उन सवालों को लगाए हुए, और आपको याद भी नहीं करना पड़ेगा। जैसे आपको पांच साल का बनाना है तो पहले आप पांच लिख लो, ठीक है। अब यहां देखना छह चार दस, फिर अनुपात लगा लो, छह चार दस, फिर अनुपात लगा लो, चार एक पांच, और कुछ नहीं बचा तो लास्ट में एक लिख दो। लो पांच वर्ष का आपको अनुपात पता चल गया। अभी आपको अगर छह वर्ष का बनाना है तो कैसे बनाओगे, छह तो आपने पहले लिख लिया, दस पांच पंद्रह, यहां दस दस बीस, यहां दस पांच पंद्रह, यहां पांच एक छह और अनुपात एक। देखा छह साल का भी आपको पता चल गया। तो दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष, पांच वर्ष, छह वर्ष, इस प्रकार आप ना अनुपात अपने आप ही बना सकते हो, ठीक है। याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस आपको दो वर्ष का पता होना चाहिए कि दो अनुपात एक होता है। अब भाई आप सोच रहे होगे कि अगर हमसे मान लो नौ वर्ष का पूछ दे तो क्या हम ये पूरी टेबल बनाने वाले हैं, तो ऐसा नहीं है भाई। इस compound interest का कोई भी सवाल हो, कोई भी परीक्षा हो, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, अधिकतम सवाल चार वर्ष या पांच वर्ष तक का ही पूछता है भाई। इसके आगे वर्ष वाले सवाल नहीं पूछे जाते अक्सर, क्योंकि भाई ज्यादा कठिन हो जाते हैं। तो अक्सर आपसे चार वर्ष या पांच वर्ष वाला ही सवाल पूछेगा, इससे आगे के ना अनुपात याद करना व्यर्थ है और भाई बनाना भी व्यर्थ है। मुश्किल से आपको ना पांच साल तक के क्लियर होने चाहिए। तो ये तो हो गए अनुपात हमारे। अब आप भाई सोच रहे होगे कि हम इन अनुपात का करने क्या वाले हैं, तो ठीक है, यहां तक आपने देख लिया। अब आपको हम इन्हीं अनुपातों को ना सवाल में यूज करके दिखाएंगे।
अब मैं देखिए, जैसे हमने यहाँ पहला सवाल लिखा हुआ है, अब यहाँ ना अनुपातों को हम प्रयोग में लाने वाले हैं। आठ हजार रुपए का पंद्रह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है, दो साल का ना हमें Compound Interest निकालना है। तो अभी आपको हम सवाल बताने वाले हैं केवल और केवल Compound Interest वाले, जहां सीधा आपसे सीआई पूछेगा। अब देखना कैसे लगाएंगे इसको, ठीक है। तो दो साल में पहले तो आप अनुपात को नोट कर लो कि अनुपात होता है दो अनुपात एक। दो वर्ष में अनुपात क्या होता है, दो अनुपात एक, ठीक है। संख्या है हमारे पास आठ हजार, संख्या हमारे पास है आठ हजार, और भाई दर कितनी है, दर है हमारे पास पंद्रह प्रतिशत। तो पहले आप क्या करने वाले हो, पहले आप करोगे आठ हजार का पंद्रह प्रतिशत निकालोगे, आठ हजार का पंद्रह प्रतिशत जो कि आप यहां लिखने वाले हो गुणा करके। तो आठ हजार का पंद्रह प्रतिशत हो जाएगा बारह सौ, निकाल के देख लो चाहो तो, आठ हजार और गुणे पंद्रह और बटे सौ, यहां काटोगे पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, बारह सौ आ जाएगा। फिर आप दोबारा में क्या करोगे, बारह सौ का पंद्रह प्रतिशत निकालोगे ब्याज पर ब्याज, तो बारह सौ और पंद्रह प्रतिशत, बारह पंद्रह एम एक सौ अस्सी ऐसे, ठीक है। अब यहां दो से गुणा कर दो तो यहां आ जाएगा चौबीस सौ और यहां एक से गुणा कर दो तो आ जाएगा एक सौ अस्सी, दोनों को जोड़ दो तो भाई आ जाएगा दो हजार पांच सौ अस्सी। ये हो जाएगा हमारा सी आई। तो देखा आपने, अगर आप इन अनुपातों का प्रयोग करोगे तो भाई Compound Interest ना बड़े ही आराम से निकलेगा और कोई गुणा भाग आपको कठिन नहीं लगने वाली है। तो ये तो दो साल का हमने निकाला धीमे धीमे करके, अब आपको हम तीन साल का बताने वाले हैं। अब देखो हमने यहां अगला सवाल लिखा हुआ है कि सोलह हजार रुपए है, दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है, और भाई इस बार आपको हम तीन वर्ष का सीआई बताने वाले हैं, ठीक है। तो अभी जो तीन साल का अनुपात क्या होता है, तीन तीन एक। तो पहले आप अनुपात को इस प्रकार से लिख लिया करो, जितने भी साल यहां दिया हो करें उतना आप यहां लिख लिए, ठीक है। अभी क्या करना है, सोलह हजार है और दस प्रतिशत है, तो यहां लिख लो सोलह हजार और यहां लिख दो भाई दस प्रतिशत। आप क्या करोगे, पहले आप सोलह हजार का दस प्रतिशत निकालोगे, तो भाई निकालना बड़ा सरल होता है, एक जीरो हटा दो दस प्रतिशत निकल आता है। फिर सोलह सौ आ गया, अब सोलह सौ का आप निकालोगे दस प्रतिशत, एक जीरो फिर से हटा दो, आ गया एक सौ साठ। अब भाई तीसरा साल है तो आपको फिर से निकालना है दस प्रतिशत, तो एक सौ साठ का दस प्रतिशत क्या हो जाएगा सोलह। अब क्या करना है, यहां तीन से गुणा सोलह तिया चार हजार आठ सौ, यहां चार सौ अस्सी और भाई यहां सोलह एकम सोलह। अब आप ये पूरा जोड़ दो, आपका हो जाएगा पांच हजार दो सौ छियानवे।
तो अगर आपसे पूछे कि भाई सोलह हजार पर दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का सीआई क्या होगा, तो भाई हो जाएगा पांच हजार दो सौ छियानवे। तो भाई देखा, आप इन अनुपात का प्रयोग करके बड़े ही आराम से सवालों को लगा सकते हैं। अब इसी सवाल में एक सवाल और देख लो। कभी-कभी भाई आपसे पूछ देगा कि सब कुछ सवाल पूरा वही है, लेकिन यहां सीआई नहीं पूछेगा, कहेगा सीआई माइनस एसआई। हिंदी में कहेगा कि तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर क्या है यह बता दो हमें। अर्थात भाई अगर हम तीन वर्ष का साधारण ब्याज निकालें या तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकालें तो दोनों में अंतर कितना होगा। अब देखना अंतर कितना निकालना आसान है। हमने आपको पहले बताया था कि जो पहले साल का ब्याज है, जो ये वाला है, ये दोनों का सेम रहने वाला है, ठीक है। अंतर है ये बाकी, इतना अंतर है ये। तो पहला वाला आप छोड़ दो, जो लास्ट के दो बचे 480 और 16, कितना हो जाएगा 496। बस यही अंतर है C I minus S I equal to. तो अगर तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज पूछे कि भाई चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर कितना आएगा, तो अंतर आएगा चार सौ छियानवे रुपया। समझ में आ गया कि नहीं? तो अगर आपसे सीआई पूछ रहा है तो आप पूरा जोड़ दो, अगर आपसे डिफरेंस पूछ रहा है तो आप पहला वाला छोड़ दो और बाकी जो भी बचेंगे वो आपका डिफरेंस हो जाएंगे। अब भाई अगला सवाल देख लो, बत्तीस हजार रुपए हैं, दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है और हमें चार साल का सीआई ज्ञात करना है, ठीक है। अगर आपको चार साल का निकालना है तो पहले आप चार साल का अनुपात लिख लो, चार छह चार एक। तो पहले तो आप अनुपात लिख लिया करो सिंपल एकदम। फिर बत्तीस हजार रुपए हैं तो पहले आप बत्तीस हजार रुपए लिख लिए और भाई दस प्रतिशत है, दस प्रतिशत इसलिए ले रहे हैं ताकि भाई सवाल थोड़ा आसानी से लग जाए, ठीक है, आपको समझ में भी आ जाए कि हम कहना क्या चाहते हैं। तो सबसे पहले आप बत्तीस हजार का निकालोगे दस प्रतिशत और यहां लिख दोगे तो भाई आ जाएगा तीन हजार दो सौ। बस एक सिंपल जीरो कम करना है, दस प्रतिशत ऐसे ही निकल आता है। यहां पे फिर से एक जीरो कम कर दो, क्योंकि इस बार हम तीन हजार दो सौ का निकाल रहे हैं दस प्रतिशत। अब की बार तीन सौ बीस का दस प्रतिशत निकालो तो आ जाएगा बत्तीस और लास्ट में बत्तीस का निकालोगे तो तीन दशमलव दो आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है आपको, यहां पर गुणा करनी है, चार तिया बारह हजार आठ सौ, यहां पर भाई छह तिया अठारह एक उन्नीस सौ बीस, यहां बत्तीस चक्कू एक सौ अट्ठाईस और यहां हो जाएगा तीन दशमलव दो। गुणा कर लिया आपने। अब क्या करना है, इन भाई चारों ही संख्याओं को जोड़ लो, आपको सीधे सीआई का पता चल जाएगा। समझ में आया आपको? तो देखा भाई कितना आसान है चक्रवृद्धि ब्याज निकालना, अगर आपको ये अनुपात अच्छे से आ रहे हैं तब। इन अनुपातों का प्रयोग कीजिए और सवाल को बड़े ही आराम से निकाल लीजिए। लेकिन अगर इसी सवाल में लिखा होता कि चार वर्ष का सी आई माइनस एस आई बता दो हमें तब, अर्थात कह दे कि बत्तीस हजार रुपए है, दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है, चार वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर बता दो हमको भाई कि कितना होगा इसका अंतर। तो कैसे बनाएंगे हम, बताया था आपको कि आप पहले वाली संख्या को छोड़ दीजिए, बाकी हमारे पास तीन संख्याएं और हैं, आप इन तीनों ही संख्याओं को जोड़ लीजिए, जो भी भाई उत्तर आएगा वो आपका चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर हो जाएगा। 1920, 128, ठीक है, 2048 और 3.2 जोड़ोगे तो आ जाएगा दो हजार इक्यावन दशमलव दो। ये क्या है, ये हमारा है C I minus S I equal to. तो अगर सीधे एस आई पूछे तो आपको ऐसे लगाना है, अगर दोनों में अंतर पूछ रहा है तब भी भाई इसी ट्रिक से आप अंतर को निकाल सकते हो। अब भाई लास्ट में एक सवाल देख लो, बीस हजार रुपए है, बीस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है, एक वर्ष का निकालना है Compound Interest, लेकिन एक शर्त है कि ब्याज प्रति तिमाही संयोजित हो रहा हो। अगर वार्षिक होता तो एक साल का तो आप डायरेक्ट निकाल सकते थे। प्रॉब्लम यह है कि प्रति तिमाही आ गया है। अब आप समझो इस बात को कि भाई एक साल में ना चार तिमाही होती हैं। भाई तिमाही का मतलब है तीन महीना, तीन चक्कू बारह, चार। तो यहां पे क्या करेंगे हम, रेट ऑफ इंटरेस्ट को चार से भाग कर दो, आ जाएगा पांच प्रतिशत। समय को चार से गुणा कर दो तो यहां आ जाएगा चार तिमाही। बस सवाल को आप वैसे ही लगा लो। अब आपका आर ये हो गया और समय हो गया चार, ठीक है। तो जहां तिमाही मिल जाए आपको, रेट ऑफ इंटरेस्ट को चार से भाग करो, समय को चार से गुणा कर दो। आप चार वाले सवाल लगाते हो, आप चार छह चार एक से, ठीक है। अनुपात तो आपको याद हो गए होंगे अब तक। अब भाई क्या करना है, बीस हजार रुपए का पहले निकालना है पांच प्रतिशत। बीस हजार रुपए का पांच प्रतिशत, भाई पांच प्रतिशत कैसे निकालोगे, पहले दो जीरो गायब कर दो, दो सौ, दो सौ को पांच से गुणा हो जाएगा एक हजार। बीस हजार का पांच प्रतिशत एक हजार। फिर एक हजार का पांच प्रतिशत हो जाएगा पचास। अब पचास का आप निकालो पांच प्रतिशत तो आ जाएगा दो दशमलव पांच। दो दशमलव पांच का अगर निकालोगे पांच प्रतिशत तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और दशमलव आएगा यहां पे, ठीक है भाई। अब क्या करना है, इसको चार से गुणा करो करो यहां हो जाएगा चार हजार। इसको छह से गुणा करो, यहां हो जाएगा तीन सौ। ढाई को चार से गुणा करो दस हो जाएगा, और इसको तो एक से ही गुणा करना है। और भाई इस पूरे को आप जोड़ लो, आपको ब्याज का पता चल जाएगा। तो भाई ये वाली जो ट्रिक है वो आप कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे ब्याज छमाही हो, तिमाही हो, साल का हो।
दो साल का हो, तीन साल का हो, चार साल का हो, पांच साल का हो, आप निकाल सकते हो। बस भाई आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, पांच साल से ऊपर का सवाल तो आता नहीं है। वैसे तो चार साल का ही सवाल आता है, चार या पांच साल का, इससे ऊपर तो आता नहीं है। तो भाई ये वाली ट्रिक क्लियर हो गई। तो इस वाले वीडियो में आपको क्या बताया हमने कि भाई चक्रवृद्धि ब्याज आप इस ट्रिक से कैसे निकाल सकते हो, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अगर अंतर निकालना है तो आप कैसे निकाल सकते हो। जब भाई इस वीडियो का ना दूसरा पार्ट आएगा तो आपको हम सिखाएंगे कि चक्रवृद्धि में और किस प्रकार के सवाल होते हैं और भाई उन्हें आप कितनी आसानी से हल कर सकते हो, ये आपको इसके हम अगले पार्ट में बताने वाले हैं।